नमस्कार और आप देख रहे हैं क्लैप्राइप एक बार फिर से आपका स्वागत है अर्चिताट गैलरी में हूँ and I am buying paintings for myself मैंने अपने खुद के लिए खरीती है मुझे लगा आपको भी अच्छे लगेंगी painting खरीते समय खास क्या लखना है आपको YouTube पर जाके main video देखिए जहां पर हमने main tips share किये हैं कि कभी भी paintings बहुत छोटी नगलें जितनी बड़ी होगी उतना अच्छा होगा private photos जैसे आपके family photos हैं प्लीज उनको drawing room में ना लगाए ना रखें उनको आप अपने bedroom में रखें gallery है तो बहुत सारी photos लगाएं अगर आप बहुत छोटे घर में लगा रहे हैं तो बहुत जादा आप opposite contrast ना लगाएं एक ऐसी painting लगाएं छोटे घर में जो आपकी wall में merge हो जाए बड़े घर में आप play कर सकते हैं religious paintings हैं भगवान की photo प्लीज भगवान के लिए यहां वाया मत लगाएं उनको अपने मंदिर के space या area में लगाएं तो वो अच्छे दिखाई देते हैं हाँ अगर वो बहुत artistic है और आपको लगता है Indian home आपने बनाया हुआ है यहां पर बहुत traditional home है तो वहां पर आप उसको लगा सकते हैं इस तरह से आपने अपने घर के aesthetics का ध्यान रखें painting को हैं करते समय याद रखें कि उनको लगबग आप अपने eye level पर रखें है आपकी अपनी आपके